पादिरीजें फ़म्बक मातापिता की सेवा करने वाले स्रवन कुमार की कहानी तो आपने जरूद सुनी होगी लेकिन आज हम आपको एक ऐसे ही कल्यूक के एक स्रवन कुमार से मिलायेंगे जो अपने बुढे मातापिता को दोनों कंधों पर बैठा कर सैकलों किलोमीटर की कावड यात्रा कर रहा है जी हाँ हम बात कर रहे है यूपी के मुझफ़णगर जनपत के स्रवन कुमार की जो अपने माता पिता को कावड यात्रा करवा रही है आपको बता दें कि मेरट जनपत के गाव निवासी बिट्टू नाम का एक शिवभक्त कावड या हरी दुआर हर की पैड़ी से गंगाजल उठा कर अपने माता पिता को अपनी कावड में बैठा कर 180 किलोमीटर पैदल चल कर अपनी कावड यात्रा पूरी कर रहा है और ऐसे में इस शिवभक्त के माता पिता भी बेहत खुश है उनका कहना है कि ऐसे स्रवन कुमार सब के घरों में पैदा हूँ बिटू के माता पिता ने खुशी जाहिर की है और क्या कुछ कहा आईए आपको सुनाते है मारे बेट तीरत कर वाकलेगा है इस शेवा करेगा उडाब माद पीता की शेवा करेगा कि बड़िया कुछी मिल गदी कि वह ग्रॉ और घड़तर बहुत अच्छा लग रहा है कि सब दो Almost एसा निसोचा है हमने इसा निसोच्छा है। गृता नेैसा अब अश्यार कभी कोई बता को ले झाना जिए आप नी वात पेता को ले जा रहा है इस समय शिवभक्तों के लिए पावन महीना सावन चल रहा है जाए एक बड़ी संख्या में शिवभक्त भोले नात को प्रशन में करने के लिए गंगा चल भर कर ले जा रहे हैं वहीं सबके बीच बिट्टू नाम का ये रूप अपने आप में अलग मिशाल पेश कर रहा है इस दोरान बिट्टू के माता पिता अत्याधिक खुश नजर आए GMD News के लिए अमित के साथ सोशल मीडिया डेस्क शोयता अगरवाल की खास रिपोर्ट